हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों का शुक्रगुजार हूं, थैंकफुल हूं, ग्रेटफुल हूं कि आप लोगों ने क्वेश्चन पेपर जो है जिस भी मीडियम में हो सका आप लोगों ने भेजा, ईमेल पे भेजा, इंस्टा पे फ़ोटोज़ भेज दी आपने, गूगल फ़ोटोज़ पे बहुत सारे फ़ोटोज़ आए क्वेश्चन पेपर के, तो आप सभी का शुक्रगुजार हूँ। बस आप लोगों से एक दरखास्त है, आप लोग खोरठा का जो पेपर है ना, प्लीज़ वो अगर आपके पास है वन टू फाइव या सिक्स टू एट का, तो प्लीज़ आप खोरठा का पेपर मुझे भेज दीजिए। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, मैं लिख देता हूँ, Y O you are your MITHUN SINGH आपको लिखना है। गूगल फोटोज़ पे भी ये नाम से आपको मेरी आईडी मिल जाएगी। Your MITHUN SINGH at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर दीजिए। और कोई स्पेस नहीं है, your MITHUN SINGH at the rate Gmail dot com में कोई भी स्पेस आपको नहीं डालना है। जीमेल डॉट कॉम पे आप मुझे भेज दीजिए। अगर आप ट्विटर पे हो या इंस्टा पे हो या थ्रेड ऐप पे हो, कहीं पे भी हो, आई MITHUN SINGH आप सर्च करना, वहाँ पे आपको मेरी आईडी मिल जाएगी। प्लीज़ खोरठा का पेपर अगर आप पीडीएफ में सेंड कर पाओगे तो मैं आपका ग्रेटफुल रहूँगा। उसके ऊपर भी एक वीडियो बन जाएगी जिनका क्वेश्चन पेपर है, प्लीज़ भेज दीजिए आप लोग। चलिए वन टू फाइव के भारी डिमांड पर फाइनली जो है CDP का सबसे सटीक आंसर की आपके सामने मैं रख रहा हूँ। बाय the way, अगर किसी प्रश्न से आपको आपत्ति होती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दर्ज कराएं। आपके समस्या का समाधान, आपके जो डाउट्स हैं, है ना, उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश कर जाएगी। आपके जिज्ञासा को जो है समझाने की और उसे शांत करने की पूरी कोशिश की जाएगी कमेंट सेक्शन में। तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दर्ज कराएं। और अब वन टू फाइव में कौन सा अगला सब्जेक्ट आपको जो है देखना है, किसकी आंसर की देखनी है, ये तो CDP का आंसर की है। अगला आंसर की किस सब्जेक्ट का बनाया जाए वन टू फाइव का, नीचे कमेंट करके जरूर लिखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर के। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अनिवार्य शिक्षा के मार्ग में बाधाएं हैं। देखिए मैं पहले बता दूं ये कौन सा है, ये देख लो आप लोग, देख लेना, ये यू वाला कुछ सीरीज है वो देख लेना आप। आपके क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन है वो इधर उधर हो सकते हैं, बट don't worry, ये क्वेश्चन आपको कहीं ना किसी दूसरे नंबर पे जरूर मिलेगा। तो क्वेश्चन पेपर खोलकर आप आंसर की मिला लीजिए। अनिवार्य शिक्षा के मार्ग में बाधाएं क्या-क्या है, तो वेस्टेज की समस्या है, जन चेतना की कमी है, या फिर शिक्षा के महत्व की अज्ञानता है। अगर आप देखो जब भी इनमें से सभी वाला ऑप्शन आता है ना, तो 90% चांसेस बन जाते हैं, खास करके जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है उसमें ये होता ही होता है बाल विकास वाले में। लेकिन 10% का जो है आपको मार्जिन रखकर चलना होगा। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर डी ही है कि लोगों में जनचेतना की कमी है, शिक्षा के प्रति लोगों की जो है समस्याएं हैं, वेस्टेज है, यानी कि शिक्षा के ऊपर कम खर्च करना चाहते हैं और शिक्षा के महत्व को भी लोग जो है अच्छे से समझ नहीं पाए हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल नंबर 2 की ओर। बाल केंद्रित यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड जो एजुकेशन है उसमें किस शिक्षा दर्शन को एक्चुअली जो है बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट होते हैं अलग अलग फील्ड के। कोई प्रकृतिवाद को मानते हैं यानी कि नेचुरलिस्ट है, कोई बिहेवियरिज्म को भी मानते हैं, व्यवहारवादिकता को मानते हैं, कोई आदर्शवाद को मानते हैं, कोई साम्यवाद को मानते हैं, कम्युनिज्म जिसे आप बोलते हो। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है व्यवहारिकवादता, यानी कि बच्चा बिहेवियर से सीखेगा। आप अगर उसे प्लांटेशन के लिए लेके जाओगे तो उसके प्रति जो है पर्यावरण के प्रति प्रेम उमड़ेगा, पेड़ के प्रति प्रेम उमड़ेगा, आगे वो पेड़ों को काटने से जो है हिचकिचाएगा, वो पर्यावरण में पेड़ के महत्व को समझेगा। यानी कि अगर आप उसे लाइव यानी कि उसे व्यवहार में लाकर किसी चीज़ को सिखाओगे तो वो सीख जाएगा। आपका फिर से एक राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर ही हो जाएगा टू का। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषताएं हैं। देखो जब भी आप लोग अगला एग्जाम जब भी दोगे, शायद आप लोग मेंस वाला जो एग्जाम है जेटेट मेंस वो आप दोगे, तो देखिए एक बात का खास ख्याल रखिएगा, जब भी आपको केवल शब्द दिखे, केवल ओनली, इससे आपको बचना है। रटना, ये देखो एक और वर्ड है रटना, ये सब नेगेटिव वर्ड होता है, ये कभी आंसर आपके होंगे ही नहीं, ठीक है ना। बच्चे को रटा कर, कंठस्थ करके, कॉपी करके, बार बार अभ्यास करके, ये सब चीज़ों से बच्चा सीखता नहीं है। तो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र की जो विशेषताएं हैं, केवल देखो ये पाठ्य पुस्तक पर ही पढ़कर बच्चा सीखता है, बिल्कुल नहीं। बच्चा को अगर बच्चे के पिता अगर कृषि से संबंधित हैं तो वो बच्चा वहाँ से सीख लेगा कि बीज कैसे उगता है, उसे कैसे जो है देखभाल उसकी की जाती है। तो पाठ्य पुस्तक से बच्चा केवल नहीं सीखता है। बच्चों के अनुभव को प्राथमिकता देना एज ए टीचर, हाँ बिल्कुल सही बात है। बच्चा अगर घर से आपने मान लो कि उसे जो है अंकुरीकरण पढ़ाना जो है शुरू किया, लेकिन आप क्या करोगे, क्लास में बच्चों से जो है कोशिश कर लोगे कि उससे पूछ लोगे कि आपने कभी ये किया है अथवा नहीं। यंत्रवत याद रखना, देखो याद रखने वाले चीज़ों को हम लोग लेते नहीं हैं। योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित और वर्गीकरण करना, देखो यहाँ पे अलग करने की बात हो रही है और हमारे एनसीएफ में ये कभी नहीं कहा गया कि बच्चों को आपको वर्गीकृत करना है। सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, बच्चे के जो घर से अनुभव है उसे आप प्राथमिकता दोगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, सामान्य बालकों का जो आईक्यू होता है वो पूछा गया है आपको, आईक्यू यानी कि इंटेलिजेंस क्वेश्चन। तो देखो इंटेलिजेंस क्वेश्चन जो होता है बच्चे के बीच में 90 से 109 के बीच में होता है, लेकिन यहाँ पे 110 के बीच में दिया है तो 109 भी यहाँ पे आ रहा है। तो स्टैंडर्ड जो होता है, जो बच्चा नॉर्मल है, जिसे आप नॉर्मल बोल सकते हो सीखने के लिए वो जो है कैपेबल है, तो इसका सही जवाब होगा नब्बे से एक सौ नौ के बीच में। लेकिन यहाँ पे आंसर 90 से 110 दिया है तो आपको इसी के साथ जाना था, फोर का आंसर सी होगा। देखिए इस तरह के सवाल थोड़े से जो है थोड़े से दिक्कत वाले होते हैं, बट डोंट वरी, चीज़ों को आप सीख जाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता यानी कि learning disabilities, verbal learning disabilities की बात की जा रही है। वर्बल लर्निंग यानी कि बोलने में उसे तकलीफ हो, समझने में तकलीफ हो, तो उसे डिसलेक्सिया बोला जाता है। ऑप्शन बी आपका सही जवाब हो जाएगा। डिसग्राफिया, देखो ग्राफ यानी कि पिक्चर वगैरह बनाने की बात हो रही है, तो जब भी ग्राफ वगैरह की दिक्कत हो तो डी के साथ आपको जाना था, लिखने में प्रॉब्लम हो तो डिसग्राफिया होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। बालक का विकास सिर से पैर की दिशा में होता है, यह किसका सिद्धांत है? तो देखिए ये विकास का एक निश्चित दिशा का सिद्धांत है, इसे सिफ-, सिफाली कॉडल भी कहते हैं। इंग्लिश में आप यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, बट don't worry, सिफाली कॉडल बोलते हैं, जहाँ से बच्चे का जो विकास होता है वो सर से पैर की ओर बढ़ता है। पहले सर का विकास फिर पैर की ओर, यानी कि टॉप टू, इसे देखो ऐसे भी बोला जाता है कहीं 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 क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, टॉप टू टू यानी कि अंगूठे का जो आपका पैर का अंगूठा है, टॉप से टू की ओर जो है ये विकास होता है। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। एक शिक्षक को पुरस्कार एवं दंड देते समय किस बात का ध्यान रखना चाहिए? देखिए बच्चे को जब भी आप रिवॉर्ड दे रहे हो या पनिशमेंट दे रहे हो तो आपको इस बात का खास ख्याल रखना है। अगर आपने टेस्ट लिया और बोला कि जो बच्चे सबसे अच्छे प्रदर्शन करेंगे, सबसे अच्छा परफॉर्मेंस देंगे, उनको कैंडीज दी जाएगी, टॉफ़ी दी जाएगी, पेंसिल दी जाएगी, व्हाटएवर कुछ भी आप दे सकते हो, तो ऐसे में आप किस बात का ख्याल रखोगे? तो इसमें आपको एक चीज़ देखना है कि बच्चे के अंदर किसी तरह का फियर, डर का तो नहीं भाव आ रहा है ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेवन का ए सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। बालकों के नैतिक विकास को समझने के लिए जीन पियाजे ने कौन सी विधि को अपनाया है? तो देखिए वो कुकीज़ वाला आप लोगों को इंसिडेंट याद है नहीं, मुझे नहीं पता, बट एक जार में जो है बहुत सारा कुकीज़ रखा हुआ है और बच्चे को बोला गया कि अगर इससे आप कुकीज़ चुरा लेते हो, इससे चुराना नहीं है, उन्होंने स्पष्ट बता दिया कि यहाँ से जो है कुकीज़ यानी कि बिस्किट नहीं लेना है, और बच्चे ने यहाँ से सारे कुकीज़ जो है चोरी कर ली। उसके बाद जो है जीन पियाजे बच्चे से सवाल पूछते हैं, या फिर इसने जार तोड़ दी चोरी करते समय, या फिर जार गिर गया उसके हाथ से, तो सवाल पूछे गए थे। तो ये सवाल पूछने को क्या कहते हैं? इंटरव्यू कहते हैं, साक्षात्कार मेथड कहते हैं, साक्षात क्या बोल रहा हूँ मैं, साक्षात्कार विधि बोलते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एट का ए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। शिक्षण अधिगम के अंतर्गत शिक्षक का मुख्य कार्य क्या है? देखिए बच्चों को आप देखो, एक बात बोली जाती है, बच्चा कोरी स्लेट नहीं है, खाली स्लेट नहीं है कि उसमें कुछ भी नहीं लिखा है, उसके पास कुछ भी ज्ञान नहीं है। बच्चा जब स्कूल पहुंचता है तो वो बहुत सारे ज्ञान को लेकर स्कूल पहुंचता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। और as a teacher, teacher actually कुछ होता नहीं है। एनसीएफ में एक बात बोली गई है टीचरों के बारे में, टीचर फैसिलिटेटर होता है, यानी कि बच्चे को फैसिलिटेट करता है, बच्चों को आगे पढ़ाने के लिए जो है उसका काम क्या है, मोटिवेट करना, उसे टूल प्रदान करना ताकि बच्चा सीख पाए। तो आपका काम है बच्चों को मोटिवेट करना सीखने के लिए। आप किसी को कुछ सिखा नहीं सकते हो, ये बात किस साइंटिस्ट ने कही, मैं भूल गया हूँ, वो साइकोलॉजिस्ट ने कही थी कि किसी को आप कुछ सिखाते नहीं हो, अगर वो खुद से सीखने के लिए तैयार नहीं है, you can't do you can't do much, आप कुछ भी ज़्यादा कर नहीं सकते हो। नाइन का ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। समय का सदुपयोग करने हेतु प्रोत्साहित करना है, बहुत अच्छा शब्द है। प्रोत्साहित करना, बच्चे को रियल लाइफ से कनेक्ट करना, यानी कि वास्तविक जीवन से जोड़ना, यह सब क्या है, अच्छी बात ही है। अब देखिए सर्वोत्तम उपाय क्या है, ये पूछा गया है। तो देखिए आप जब स्वयं का समय का सदुपयोग करोगे तो सबसे अच्छा तरीका यही होगा, डी इसका सही जवाब होगा। जिसने भी ये आंसर की सॉल्व किया है दैट्स फैंटास्टिक, उनके सारे आंसर सही हैं। अगला सवाल देखो, स्पेंजर एक साइकोलॉजिस्ट हैं, इनका जो विज्ञान प्रकृति है यानी कि वो किस पक्ष पर आधारित है, तो इंटरेस्ट पे है। तो देखिए इंटरेस्ट का जवाब क्या है, रुचि। इसका जवाब क्या है, ए, ग्यारह का ए सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखो आप, पूछा गया है कौन सा सही नहीं है। तो देखो यहाँ पे आपको साइकोलॉजिस्ट के नाम दिखाई दे रहे होंगे और उनके द्वारा किए गए कार्यों को दिखा गया होगा। और मल्टी जो इंटेलिजेंस थ्योरी है, बहुबुद्धि का सिद्धांत है, ये गार्डनर साहब ने दिया था। किसने दिया था? गार्डनर ने दिया था, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पे गार्डनर आपको दिखेगा नहीं, यहाँ गिलफोर्ड दे दिया गया है जो कि रॉन्ग है, और पहला ही आंसर आपका क्या है, करेक्ट हो जाएगा, बारह का ए। देखो नहीं वाले शब्दों पे ध्यान देना चाहिए आपको। आगे बढ़ते हैं, अंगूठा चूसने वाला बालक किसका उदाहरण है? तो देखिए ये जो है रिग्रेशन का एग्जाम्पल है। अब बोलोगे रिग्रेशन क्या होता है, प्रतिगमन क्या होता है, हिंदी भी नहीं समझ में आ रही है, इंग्लिश भी नहीं समझ में आ रही है। देखिए रिग्रेशन, जैसे बच्चा अपने माँ का स्तनों से दूध पीता है तो जब वो अंगूठा मिलता है तो उसे दूध नहीं मिल रहा है तो वो अंगूठा को ही चूस कर जो है फीलिंग्स लेता है, यानी कि वो क्या है, एक रिग्रेशन है, प्रतिगमन है। वो नहीं मिल रहा है तो अंगूठा ही चूसना वो शुरू कर देगा। या फिर बच्चा बचपन में देखना, आप किसी भी चीज़ को दो तो उसे बस चूसना शुरू, चूसना जो है आता है, इसके अलावा वो जब बहुत कुछ चीज़ों को सीखता नहीं है तो वो कोशिश करता है हर चीज़ को अपने मुंह में डालने की और उसे चूसने की। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, एक बच्चा प्रायः अपने सहपाठियों के साथ झगड़ता है, आप क्या करेंगे? बच्चे को कूट देंगे, सजा देंगे? बिल्कुल नहीं, ये काम आपको करना नहीं है। और शायद 6 टू 8 में आया था कि कौन सी धारा के अंतर्गत आपको बच्चे को पीटना नहीं है, तो धारा 17 इसका हो जाएगा। धारा 17 में वर्णित है बच्चे को पीटोगे तो आप जेल भी जा सकते हो, तो बच्चे को पीटना नहीं है। विद्यालय से आप निकाल नहीं सकते हो, जो कि बहुत बुरी बात है। उसकी माता-पिता से शिकायत कर दोगे, देखिए ये तो दोनों एब्सोल्यूट करेक्ट हैं, ये थोड़ा बहुत सही है, लेकिन आपके पास ऑप्शन सी में देखो सारा आंसर सही है। आप रीजन ढूंढोगे कि बच्चा क्यों जो है एग्रेसिव हो रहा है। हो सकता है कि उसके घर में कुछ प्रॉब्लम हो, माता-पिता के बीच अनबन हो, हो सकता है कि उसके माता-पिता सिंगल पेरेंट हैं, बच्चे के घर में माहौल ठीक नहीं है, इसके कारण वह जो दूसरों से झगड़ता रहता है, बच्चा खुश नहीं है, है ना। तो उसे आप परामर्श दोगे, पूछोगे, रीज़न जानोगे, जवाब आपका सही हो जाएगा 14 का सी। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
बालक विकास का क्या अर्थ है, चाइल्ड डेवलपमेंट का क्या अर्थ है? यानी कि बच्चा का सिर्फ लंबाई, मोटाई, चौड़ाई में विकास, यानी कि सिर्फ फिजिकल स्टेट की बात हो रही है, बच्चा का सिर्फ शरीर बढ़ेगा तो क्या बच्चे का विकास हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। सिर्फ मानसिक और बौद्धिक विकास ये भी सही नहीं है। अगर बच्चा सिर्फ पढ़ने में तेज हो और उसके अंदर जो है मोटापा आ जाए या फिर वो चलना फिरना नहीं सीख रहा हो तो ये भी गलत है। बच्चा का विकास होना ये सही बात है, बट देखो यहाँ पे एक वर्ड है सर्वांगीण विकास, कंप्लीट डेवलपमेंट, होलिस्टिक डेवलपमेंट होगा शायद यहाँ ऑप्शन में, नहीं यहाँ ऑलराउंडर इन्होंने लिख रखा है, तो, तो ये सही है। बच्चे का कंप्लीट विकास जहाँ से होगा, सर्वांगीण विकास जहाँ से होगा, जैसे एक पेड़ का ही एग्जाम्पल ले लो, उसके जड़ें जितनी अंदर तक जाएगी उतनी अच्छे से जो है वो वाटर के रिसोर्स का इस्तेमाल कर पाएगा। उसी तरह से जितनी ज़्यादा पत्तियां होगी वो फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण अच्छे से कर पाएगा। तो बच्चे के अंदर फिजिकल, मेंटल और घर में भी वातावरण अच्छा होना चाहिए, स्कूल में भी वातावरण, उसके दोस्त भी अच्छे होने चाहिए, तब उसका कंप्लीट या फिर ऑलराउंडर विकास संभव है। पंद्रह का सी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत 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 सबसे फेवरेट क्वेश्चन होता है और देखना आप, हो सकता है जेटेट मेंस में भी आपको ये क्वेश्चन दिखे। आईक्यू निकालने का सीधा सा फॉर्मूला है mental age upon chronicle age. क्या होता है? क्रॉनिकल एज इंटू हंड्रेड। हर बार ये सवाल पूछा गया है, राजस्थान पात्रता परीक्षा, यूपी टेट, एमपी टेट, कहीं भी आए ये हर बार पूछा जाता है, प्लीज़ इसे याद कर लीजिएगा। मेंटल एज यानी कि बच्चे का जो बुद्धि का एज है, है ना, यदि वो पाँच साल की उम्र में दस साल के सवाल सॉल्व कर रहा है तो उसकी मेंटल एज हो गई। क्रॉनिकल एज जो बच्चा का रियल एज है, आप मेंटल एज में क्रॉनिकल एज को डिवाइड करोगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, सही जवाब आपका हो जाएगा ए। देखो mental age upon chronicle age into hundred, A आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। सतत मूल्यांकन का क्या अर्थ है? देखिए सतत मूल्यांकन का मतलब होता है आप बच्चों को कोई भी पाठ पढ़ाओ और टेस्ट उसका साथ साथ में ही ले लो, उसे एफए कहा जाता है बोलचाल की भाषा में। तो देखिए यहाँ पे इसका क्या जवाब होगा। एफए का मतलब होता है पढ़ाते ही आपको पता चल जाए कि बच्चा कैसे चीज़ों को सीख पा रहा है, कहाँ कठिनाई आ रही है, उसे आप तुरंत सॉल्व कर लोगे। देखते हैं कौन सा सही है। उसे जो है विशेषज्ञ नहीं, विशेषज्ञ आपको नहीं बनाना है बच्चे को। विद्यार्थियों और अध्यापकों के बीच अधिक कठिन परिश्रम करने के लिए अभिप्रेरित करना, ये भी ठीक है बट उतना ठीक नहीं है। विद्यार्थी और अध्यापकों की कमजोरी का पता लगाना बिल्कुल सही। सतत मूल्यांकन का यही काम है कि आप कहाँ चूक रहे हो। देखिए शिक्षक में भी कमी है, पढ़ाते समय अगर बच्चा को वो कंप्लीटली किसी पार्ट को नहीं समझा पा रहा है, किसी टॉपिक को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, तो अपनी कमजोरी भी शिक्षक को पता चलेगी और बच्चे को अपने कमजोरी का भी पता चल पाएगा और टीचर जो है फिर से अच्छे से पढ़ाने के लिए अगले पाठ में या फिर उसी पाठ को ठीक से कर पाएगा। सत्रह का ए सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। बालकों के मूल्यांकन के लिए जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं वो प्रश्न क्या हैं? बालकों को मूल्यांकन करने के लिए देखिए आपको छोटे प्रश्न भी पूछना चाहिए, एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव भी पूछना चाहिए, बड़े-बड़े क्वेश्चन भी पूछना चाहिए, यानी कि सभी तरह के प्रश्न आपको पूछना चाहिए। ट्रू फॉल्स देखना, प्राइवेट स्कूल के बुक में तो आपको ये भरा पड़ा मिलेगा।
एमसीक्यू मिलेगा आपको, ऑब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन। फिर आपको देखिए फिल इन द ब्लैंक्स मिलेगा, उसमें मैच द फॉलोइंग मिलेगा, यानी कि मिलान करें। इसके अलावा ट्रू फॉल्स भी मिलेगा, है ना। तो इसको ध्यान में रखना है, सभी इसका सही जवाब होगा। 18 का डी सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। कोई बच्चा किस अवस्था में पर्यावरण से प्रभावित होने लगता है? बच्चा जो है कुत्ते को प्रेम करना शुरू कर देगा, अपने इन्वायरमेंट में जो चीज़ें हैं वो जो है पसंद करना शुरू कर लेगा, यानी कि वो इन्फ्लुएंस होना शुरू हो जाएगा, प्रभावित होना शुरू हो जाएगा। किस अवस्था में ये होना शुरू हो जाता है? तो बाल्यावस्था में, चाइल्डहुड में बच्चा कुत्ता को भौंकता देखकर उसकी आवाज़ निकालने की कोशिश करेगा या फिर कोयल की आवाज़ निकालने की कोशिश करेगा। ए आपका सही जवाब है। प्रतिभाशाली बच्चों की पहचान कैसे की जा सकती है? देखिए बुद्धि परीक्षण यानी कि आईक्यू टेस्ट लेकर, बिल्कुल सही जवाब है। उपलब्धि परीक्षण, बच्चे ने क्या-क्या उपलब्धि हासिल करी है और उसका अभी क्षमता परीक्षण, यानी कि सभी से आप जो है ये पता कर सकते हैं कि बच्चा सृजनात्मक है, प्रतिभाशाली है या अथवा नहीं। डी आपका सही जवाब होगा। एक पांचवी वर्ग का बालक परीक्षा में फेल हो जाता है, वह कारण बताता है कि शिक्षक ने उसे पढ़ाया नहीं। बहुत ही फेवरेट बहाना, एक्सक्यूज है ये। ये क्या कहलाएगा? तो देखिए ये क्या है, एक बहाना है। बहाना को क्या बोलेंगे? रिग्रेशन। वो जो है क्या कर देगा, प्रतिगमन कर देगा, कहीं की बात कहीं पे ले जाकर रख देगा। वो अंगूठा चूसने वाला एग्जाम्पल दिया था ना, तो इसे क्या कहेंगे आप, ये कर देता है वो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। But I have a doubt, मैं कोशिश करूंगा कि कमेंट सेक्शन में आपको इसका जवाब दे दूं, एक बार मैं वेरीफाई कर लूंगा। मुझे लग रहा है कि ये सी भी हो सकता है इसका जवाब, ईमानदारी से मैं बता रहा हूँ। मैं एक बार फिर से बुक को टटोलूंगा, पढ़ूंगा और कमेंट करके पूरी कोशिश करूंगा कि आपको इसका जवाब फिर से दे दिया जाए। देखिए अगला सवाल है, विकास में पी एस आर एन का क्या मतलब है? तो देखिए P S N R English में आप देखोगे तो अच्छे से समझ पाओगे। तो देखिए इसका मतलब होता है प्रॉब्लम सॉल्विंग, पी फोर, और R for, P for problem, S for solving, R for reasoning और न्यूमरेसी, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, 22 का ए हो जाएगा। बहुत ही आसान सा सवाल है, आप लोगों को शायद मैनुअल में आया जरूर होगा। यदि किसी बच्चे का मानसिक उम्र 5 है, देखो मानसिक यानी कि मेंटल एज, मैंने अभी आईक्यू के बारे में क्या बताया था, M A upon C A into hundred, वही काम आपको करना था। मेंटल एज 5 दी है और उसका जो कालक्रम यानी कि क्रॉनिकल एज क्या है, 4 है, तो 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे, 4 से कितने बार में कटेगा, 25, 25 पचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस उसका जो है आईक्यू हो जाएगा। कौन सा आंसर सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा, A is the right answer. Next question की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो एक पश्च ज्ञान वह ज्ञान है जिसे डैश के रूप में जाना जाता है। तो देखिए ये जो ज्ञान है वो एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव कहा जाएगा। आखिरी सवाल है, जब बच्चे अपने अनुभवों को अपने वर्तमान स्कीमा में समाहित कर लेते हैं, देखो मैं आपको बताता हूँ, अपने अनुभवों को वर्तमान स्कीमा में अगर बच्चा कौवा को उड़ता हुआ देखेगा, माँ ने, माँ से वो पूछेगा माँ ये क्या उड़ रहा है, तो माँ ने बता दिया ये कौवा है बच्चा, आसमान में ये उड़ रहा है। उसने अगले दिन हेलीकॉप्टर या फिर वायुयान यानी कि प्लेन को उड़ता देखा, माँ से पूछा देखो माँ ये कौवा उड़ रहा है, तो माँ बताएगी कि बच्चा ये कौवा नहीं है, ये एरोप्लेन है, एरोप्लेन भी हवा में उड़ सकता है। तो जब बच्चा पुराने चीज़ों को नई चीज़ों में जो है एडजस्ट कर लेता है, समाहित कर लेता है, तो उसे क्या बोलेंगे, एसिमुलेशन बोलेंगे, एसिमुलेट कर लेता है बच्चा। ठीक है, वीडियो यहाँ तक देख लिया तो नीचे कमेंट करके एक बार जय हिंद जरूर लिखिए, मुझे पता चल जाएगा वीडियो आपने पूरी देखी है, प्यार दिया है आपने इस वीडियो को। जय हिंद नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक शेयर करें, उन तक पहुँचाएँ ताकि उनको भी सही आंसर की मिल पाए। बाय द वे, आपको अगली जो विषय है वो किस विषय की आंसर की बनाई जाए जिसका आपको बेसब्री से इंतजार है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक वाला बटन जरूर दबा दें। Thank you so much, have a good day.